कलम की ताकत क्या होती है, निडर और निष्पक्ष पत्रकारिता किस तरह की जा सकती है, इसकी प्रेरणा हम गणेश शंकर विद्यार्थी के जीवन से ले सकते हैं। गणेश शंकर विद्यार्थी भी ऐसे ही पत्रकार थे जिन्होंने अपनी कलम से सत्ता तक की राह बदल दी, अंग्रेजों शासन की नींव हिला दी। गणेश शंकर विद्यार्थी एक ऐसे स्वतंत्रता सेनानी थे जो महात्मा गांधी के अहिंसक आंदोलन के समर्थकों और क्रांतिकारियों के समान रूप से देश की आजादी के लिए लड़ने में सक्रिय सहयोग प्रदान करते थे। गणेश शंकर विद्यार्थी पत्रकारिता के जरिए ब्रिटिश शासन के साथ-साथ देसी सामंतों को भी निशाने पर लेते थे। उनका दफ्तर क्रांतिकारियों की शरण स्थली था तो युवाओं के लिए पत्रकारिता का प्रशिक्षण केंद्र।
जिसको न निज गौरव और निज देश का अभिमान है, वो नर नहीं निरा पशु और मृतक समान है। ये पंक्तियां जब आप सुने तो आपके जहन में जो सबसे पहला नाम आता है और नाम आना चाहिए वो नाम हुए प्रताप का। कौन प्रताप? गणेश शंकर विद्यार्थी का प्रताप। कौन गणेश शंकर विद्यार्थी? वो गणेश शंकर विद्यार्थी जिन्होंने अपनी कलम चलाई तो अंग्रेजी हुकूमत कांप गई। वो गणेश शंकर विद्यार्थी जिनके प्रताप को पढ़कर भगत सिंह कानपुर चले आए और पत्रकार बन गए। जी हाँ, गणेश शंकर विद्यार्थी का 131वां जन्मदिन है और हम इस समय खड़े हुए हैं गणेश शंकर विद्यार्थी के प्रताप प्रेस पर। और इस प्रताप प्रेस की स्थिति तो काफ़ी जर्जर है। ये हमारे न केवल वर्तमान और जो भूतकाल के जितने भी नेता रहे हैं या पत्रकार रहे हैं उनके लिए एक शर्म की बात होनी चाहिए, वो अलग विषय है। गणेश शंकर विद्यार्थी वैसे पैदा तो हुए प्रयागराज में, लेकिन उनके जो कर्मभूमि बनी वो कानपुर बनी।
इतिहास में उल्लेख है कि क्रांतिकारी भगत सिंह गणेश शंकर विद्यार्थी के अखबार प्रताप को पढ़कर इतना प्रभावित हो गए कि वो कानपुर आ गए, पत्रकार बन गए।
भगत सिंह और प्रताप का जुड़ाव बड़ा गहरा था। गणेश शंकर विद्यार्थी से वो बहुत पहले से संपर्क में थे। फिर जब उनको भगत सिंह को भी हम पत्रकार ही कह सकते हैं कि जब उनको, जब उनकी शादी की बात चली तो उन्होंने गणेश शंकर विद्यार्थी जो कि पहले से उनके संपर्क में थे, उनसे बात करी किसी भी माध्यम से। 1926 की बात है ये, और वो यहाँ आ गए, प्रताप प्रेस में काम करने लगे बलवंत सिंह के नाम से। और उन्होंने न सिर्फ यहाँ पर बतौर पत्रकार लेख लिखे प्रताप में, खबरें खबरों के कवरेज के लिए गए, बल्कि वो उन्होंने हॉकर बनकर प्रताप अखबार को बांटा, जिससे कि लोगों तक उसका संदेश ज़्यादा से ज़्यादा प्रसारित।
गणेश शंकर विद्यार्थी का वैसे तो जन्म 26 अक्टूबर 1890 को प्रयागराज में हुआ, लेकिन उन्होंने अपनी कर्मस्थली कानपुर को बनाया। यहाँ उन्होंने 9 नवंबर 1913 को प्रताप अखबार की नींव डाली। अखबार की लोकप्रियता इतनी हो गई कि जिस दौर में भारत में ज्यादा शिक्षा का प्रचार प्रसार नहीं था, तब प्रताप 40 पन्नों का निकलता था। अखबार से अंग्रेज इतना डरते थे कि एक बार प्रताप अखबार में दास्ता नामक कविता का प्रकाशन हुआ तो गणेश शंकर विद्यार्थी पर राजद्रोह का मुकदमा हो गया और एक हजार रुपए का जुर्माना भी लगाया गया। कहते हैं कि विद्यार्थी जी ने जुर्माना तो भर दिया, लेकिन इसके बाद उनकी कलम की धार और पैनी हो गई।
दास्ता कविता जो छपी प्रताप अखबार में, तो उससे अंग्रेजी हुकूमत को लगा कि ये लोग जन भावना को उद्वेलित करने का प्रयास कर रहे हैं, जिस कारण से उन पर जुर्माना लगाया गया। और जुर्माना लगाने के साथ साथ उनको ये धमकी भी मिली कि आपका प्रताप अखबार हम बंद करा देंगे। तो गणेश जी ने उसका बड़े निर्भीकता से सामना किया और उनको साहस यहाँ के लोगों ने भी दिया। क्योंकि गणेश जी का गणेश जी का जो व्यक्तित्व था उसको सिर्फ पत्रकार के दायरे में बांधना ठीक नहीं है। गणेश जी बेसिकली सोशल एक्टिविस्ट थे और उनका प्रताप अखबार जो था वो सोशल एक्टिविज्म को ही बढ़ावा दे रहा था और वो उसमें पूर्णतया सफल भी रहे। तो दास्ता कविता का जहाँ तक संदर्भ आता है तो अंग्रेजी हुकूमत को लगा कि ये कविता जो है लोगों में जनभावना को उद्वेलित करेगी और लोग उनसे लड़ने के लिए, अपने को गुलामी से मुक्त करने के लिए आगे बढ़ जाएंगे। इस कारण से उन्होंने इस तरीके की अनुचित कार्रवाई की।
कहा जाता है कि उसके बाद में उनकी जो कलम की धार थी वो और ज़्यादा पैनी हो गई।
बिल्कुल, जब जब भी गणेश शंकर विद्यार्थी पर कोई भी कार्रवाई अंग्रेजी हुकूमत ने करी, तब तब उन्होंने दोगुनी तेजी से पलटवार किया अपनी कलम के माध्यम से। वो कभी भी न डरे न डिगे।
देश की आवाज बन चुके अखबार पर अंग्रेज लगातार आघात करते रहते थे। इसके लिए गणेश शंकर विद्यार्थी को कई बार जेल भी जाना पड़ा, लेकिन जो रुक जाए वो प्रताप कैसा और जो झुक जाए वो गणेश शंकर विद्यार्थी कैसे। प्रताप अखबार में रामवृक्ष बेनीपुरी, माखनलाल चतुर्वेदी जैसे साहित्यकारों का विकास हुआ तो चंद्रशेखर आजाद, भगत सिंह जैसे क्रांतिकारियों को भी धार मिली। यही कारण है कि गणेश शंकर विद्यार्थी बाल गंगाधर के तिलक के विचारों से भी प्रभावित थे तो गांधी जी के विचारों को भी पूरा मान देते थे।
ये वही प्रताप प्रेस है जो न केवल साहित्यकारों के लिए एक सीखने का स्थान हुआ करता था, बल्कि क्रांतिकारियों के लिए एक शरण स्थली हुआ करती थी। किस इसी जगह पर भगत सिंह, बिस्मिल, आज़ाद जैसे लोग बैठा करते थे। आपको दिखाएंगे ये स्थिति बेहद जर्जर स्थिति में है, लेकिन यही कभी वो दौर रहा होगा जब यहाँ पर आकर महफिल सस्ती होगी और आगे की अंग्रेज़ों के खिलाफ रणनीति बनाई जाती होगी। ये वो दौर था जब आज़ादी, भारत आज़ादी के लिए अंगड़ाई ले रहा था और कलम और बंदूक दोनों बराबर चल रहे थे।
गणेश शंकर विद्यार्थी की 131वीं जयंती मनाई जा रही है, लेकिन उनके विचार आज भी प्रासंगिक हैं। वो धार्मिक कट्टरता, उन्माद के सख्त खिलाफ थे। उन्होंने एक बार अपने अखबार में लिखा था कि देश में धर्म की धूम है, इसके नाम पर उत्पात किए जा रहे हैं, धर्म का मर्म जाने बिना ही लोग लड़े जा रहे हैं। वर्तमान में जहां MEDIA के अस्तित्व पर सवाल खड़े हो रहे हैं और सरकारी विज्ञापन पाने के लिए MEDIA हाउस तमाम एथिक्स को किनारे लगा देते हैं, लेकिन गणेश शंकर विद्यार्थी अपने अखबार में ऐसे किसी भी विज्ञापन को जगह नहीं देते थे जो सामाजिक रूप से स्वीकार्य ना हो। यही नहीं, वो राजा, सेठ व सामंत से विज्ञापन या चंदा नहीं लेते थे।
गणेश शंकर विद्यार्थी धर्म और आडंबर इनको राजनीति मिलाए जाने के बेहद खिलाफ थे। उन्होंने एक ऐसा लेख लिखा था जो आज भी प्रासंगिक है। उन्होंने अपने अखबार में लिखा था कि लोग धर्म, इस देश में धर्म की धूम है, लोग धर्म का मर्म समझे बिना ही धर्म के लिए लड़े जा रहे हैं, लेकिन उन्हें शायद पता नहीं कि असली धर्म क्या है।
गणेश शंकर विद्यार्थी अंत तक लड़ते रहे। 25 मार्च 1931 को कानपुर में दो संप्रदायों में दंगों को शांत कराते वक्त उपद्रवियों ने उन्हें मौत के घाट उतार दिया। लेकिन गणेश शंकर विद्यार्थी के विचारों को समाप्त नहीं किया जा सकता।
और 25 मार्च 1931 को एक ऐसे ही हिंदू मुस्लिम के दंगे में उनकी मौत हो गई। उनकी लाश तीन दिन महापालिका के हॉस्पिटल में पड़ी रही और यहीं से एक नायक, एक महानायक का अंत हो गया। लेकिन उनका अंत शारीरिक तो हो गया, लेकिन उनके कहे गए विचार, उनके लिखे लेख आज भी उतने ही प्रासंगिक हैं जितना उस दौर में हुआ करते थे।
लेकिन इससे भी दुखद यह है कि कानपुर में उनके प्रेस को सहेजने में किसी ने रुचि नहीं दिखाई। तमाम सरकारें आईं, लेकिन प्रताप प्रेस की जर्जर अवस्था पर किसी ने ध्यान नहीं दिया। जीर्ण क्षीर्ण अवस्था में इस भवन को उन्होंने भी ध्यान नहीं दिया जो गांधीवादी हैं, और उन्होंने भी नहीं जो तिलक को मानते हैं।
शांतनु जी, आप चूंकि कानपुर इतिहास समिति के सचिव भी हैं और वरिष्ठ पत्रकार हैं, और पत्रकार के रूप में आज जब आप इस तरीके की स्थितियां देखते हैं इस प्रेस की, जिसको एक हेरिटेज के रूप में होना चाहिए था, तो आप एक तो पहला ये कि किसकी गलती मानते हैं ये इस स्थिति में कि हम जैसे जो नवोदित पत्रकार हैं उनको देखकर इतना कष्ट होता है, तो ये किसकी गलती है कि आज ये स्थिति में, पहला तो ये, और दूसरा ये है कि प्रताप के माध्यम से गण-, गणेश शंकर विद्यार्थी ने हमको बहुत कुछ दिया, कानपुर को दिया, लेकिन कानपुर ने गणेश शंकर विद्यार्थी को क्या दिया?
गलती इसमें गलती सबसे पहले तो मैं अपनी मानूंगा, अपनी मानूंगा, अपनी बिरादरी की मानूंगा, क्योंकि जो अपनी बिरादरी यानी मेरी बिरादरी पत्रकारों की बिरादरी है, और यहाँ के जो इतिहासकार हैं, यहाँ के जो पत्रकार हैं, उनको ये धरोहर सहेजने के लिए, जो कि हमारी कल्चरल, हमारी जो हिस्टोरिकल हेरिटेज है, उसको सहेजने के लिए आगे आना चाहिए था। और इसको लेकर मैंने अभी पिछले दिनों मांग भी की थी शहीद आज़म भगत सिंह की जयंती पर भी, और इसके पूर्व में भी मांगें होती रही हैं, लेकिन कोई एक ठोस इनिशिएटिव अभी तक नहीं लिया गया। और ये तय है कि अगर इसको अभी जो वर्तमान परिदृश्य है, जो इस बिल्डिंग का वर्तमान परिदृश्य है, ये जो ये अंतिम सांसें गिन रहा है, और ये आने वाले दिनों में, आने वाले सालों में ये पूर्णतः ध्वस्त हो जाएगा, तो एक इतिहास दफन हो जाएगा जिसको सहेजने की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है। और इसमें जिम्मेदार हम सब हैं कि हम में से कोई आगे आया ही नहीं इसको सहेजने के लिए।
गणेश शंकर विद्यार्थी का ये जो प्रेस है, ये प्रताप प्रेस कहा जाता है, लेकिन इसकी स्थिति आपको हम दिखाते हैं बेहद जर्जर है। ये कब गिर जाएगा, हम अपने कैमरामैन से कहेंगे कि वो दिखाएं, यहाँ पर दिखाएं कितनी जर्जर अवस्था में है कि पूरा बंद है। लोगों ने यहाँ पर शराब की बोतलें पड़ी हुई हैं। आप इधर दिखाइए रोल करके कि ये देखिए शराब की बोतलें पड़ी हुई हैं, लोगों ने यहाँ पर पेशाब घर बना डाला है। अपने इतिहास को संजोने में शायद विश्वास नहीं रखते हैं, क्योंकि यदि विश्वास रखते होते तो शायद ये कानपुर के प्रताप प्रेस की गणेश शंकर विद्यार्थी की यादों को भी संजो कर रखते। गणेश शंकर विद्यार्थी का जब भी नाम देश भर में लिया जाता है तो कानपुर का जिक्र होता है, लेकिन कानपुर वासियों ने शायद इतनी जहमत ना उठाई कि वो प्रताप प्रेस को सहेज सकते। हम इस माध्यम से प्रशासन से और शासन से भी एक गुहार लगाना चाहेंगे कि जिन्होंने हमें आज़ादी दिलाई, कम से कम हम उनका तो मान रख लें। कैमरा पर्सन ऋषि यादव के साथ मैं Prashant Mishra, AB news India.